नमस्कार मैं डॉक्टर विपिन वंसल वास्तु कंसिल्टेंट हमेशा की तरह आज फिर आपके साथ एक और नए विशे पर जड़ जगरना चाहूंगा आज का जो विशे है वो है किचन आपका अपना फ्लेट है फ्लोर है कोटी है आप जहां पर भी रहते हैं आपकी किचन दक्षिन दिशा में आती है तो आपकी किचन एच पर वास्तु सबसे अच्छी मानी जाती है यहाँ पर किचन आने से घर के अंदर भरपूर धन दौलत होती है और ऐसा परिवार नामी ग्रामी भी होता है यानि उस परिवार को फेम बहुत मिलता है सिर्फिन को दक्षिन के भाग में बनाने से पैसा और नाम नहीं मिलता आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं या अपनी किचन को रैनुट करने जा रहे हैं तो मैं आपको कुछ खास बते जरूर बताना जहूँगा दक्षिन दिशा में जब भी आप किचिन बनाए तो किचिन का जो फर्ष का लेवल है वो लोबी के फर्ष के लेवल से निचा नहीं होना चाहिए टाइल्स या पत्थर लगाने वाला जो भी मिस्तरी होता है वो किचिन के फर्ष को अदा इंच निचा कर देता है ऐसा करने से वास्तुदोश बनता है आपके यहां किचिन के अंदर यदि स्लैप पर जो भी आपका स्टोन लगना है यदि आप वो ग्रे कलर, ब्ल्यू कलर या ब्लैक कलर या वाइट कलर लगाती है तो आपके यहां वास्तुदोश बन जाता है और जो आपका अपना furniture है याने kitchen के अंदर जो furniture त्यारा होता है उसके अंदर grey color, blue color या black color आ जाता है तो भी वास्तुदोश बन जाता है जो नाम है जो पैसा है उसमें कहीं न कहीं कमी मैसूस होती है इसी point को देखती हुँ मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा मेरे client ने मेरा reference अपने friend को दिया वो ज़्यदा प्रेशान थे उन्होंने मुझे अपने यहाँ अपने घर पर invite किया जब मैं उनके यहाँ घर पर गया तो उन्होंने मेरे को जो अपनी समस्षे में थे बंसल जी हमारा कारोबार बहुत बड़ी अचल रहा था अपनी line में हमारी बहुत ही इज़त थी और पैसे की जगह बरपूर पैसा भी था लेकिन पता नहीं ऐसा क्या हुआ 7-8 माईने से हमारा काम की जगह काम नहीं है पैसे की जगह पैसा नहीं आ रहा है ऐसा क्या कारण हुआ हमारे समझ नहीं आ रहा जब मैंने उनके घर को देखा तो उन्होंने अपने घर में अपनी किचन को रेनुएट किया किचन के अंदर जो फरनीचर है उसके अंदर डीमक लग गई थी मैंने पूछा आपने ये किचिन को कब रेनुट किया उन्होंने का बंसर जी लगव साथ-आच महीने हो गया हमारी किचिन के फरनीचर में डिमक लग गई थी और उसके कारण हमने अपनी किचिन को रेनुट किया और बच्चे बोले कि पापा जब हम किचिन को रेनुट कर रहे हैं तो आपकी बार कलर स्कीम चेंज कर लेते हैं और उन्होंने डार्क ग्रे और वाइट कलर का कॉमिनेशन किया मा जब से आपने अपने किचेन को रेनुट के है तब ही से यह समझ से आपके साथ बन रही है बोले बंसुजे बिलकुल आपकी बात बिलकुल दोस्त है मा आप एक कम कीजिएगा आप अपने किचेन का जो डार्क ग्रे और वाइट कलर का कॉमिनेशन है इसको चेंज कीजिए यहाँ पर आप रेड कलर और क्रीम कलर का कॉमिनेशन करेंगे तो आपको रिजल्ट बैतर मिलेंगे आपके यहाँ पैसा भी आना शुरू हो जाएगा और जो आपको अपने नाम में कमी मैसूस हो रही है वो कमी भी आपकी दूर हो जाएगी उनकी वाइफ कहती है बंसल जी हमारे यहाँ किचिन में जो हमारी पहले किचिन थी उसमें रेड और क्रीम कलर का ही कोमिनेशन था बच्चों ने जित की कि अपकी बार हम अपने किचन को रेनुवेट कर रहे हैं पैसे लगा रहे हैं तो हम अपने किचन का इंकिरियर जरूर चेंज करेंगे मैं आप वापिस से रेड और क्रीम क्लर का कॉमिनिशन कर लीजिए आपको बेनुफेट दुबारा से मिला शुरू हो जाएगा उनके यहां कुछ छोटी छोटी कमिया और थी और मैंने उनको बताई किचन के अंदर दोबारा से वही कलर स्कीम करने के बाद उनका वेपर वापिस वैसा ही चलने लगा आप अपने नया घर बनाने जा रहे हैं या अपनी किचन को रेनुवेट करने जा रहे हैं आप मेरी वीडियो देखकर, सुनकर, समझकर, अपने यहां बदलाव करते हैं, तो आपको भी benefit जरूर मिलेगा, आपको मेरी वीडियो अच्छे लगती है, तो मेरी वीडियो को अपने सर्कल में ज़्यादे ज़्यादा शेयर करें, और आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्र सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और बेल आइकन जरूर दबाए, ताकि आने वाली मेरी जितनी भी वीडियो है, उनकी नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे, इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नवीशे पर सब्सक्राइब करेंगे, तब तक के लिए, नमस्कार.